हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Educational Gallery में। दोस्तों, इस पर्टिकुलर वीडियो में जो क्लास नाइन्थ का ismatterarounduspure NCERT जो है ismatterarounduspure chapter है, आ, उसका जो एक टर्म है concentration, concentration term आपने पढ़ा होगा, उसी से रिलेटेड हम कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। आपका चाहे स्कूल लेवल का एग्जाम हो या कहीं और भी, आ, आपके इस पोर्शन से न्यूमेरिकल क्वेश्चन आना दोस्तों मस्ट है। अगर इस टॉपिक से क्वेश्चन बनेगा तो एक न एक क्वेश्चन न्यूमेरिकल आपको दिया ही जाएगा, और न्यूमेरिकल यूजुअली जो होता है आसानी होता है। ऑलराइट, तो ज़रूर है कि आपको आना चाहिए। अगर दो तीन बार प्रैक्टिस कर लेते हैं इससे रिलेटेड क्वेश्चन तो आप कभी नहीं भूलिएगा, और इंपॉर्टेंट होता है, आसान होता है। न्यूमेरिकल से आपको हंड्रेड परसेंट एक नंबर इसमें मिल ही जाएगा। थ्योरी में थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाए हो सकता है, लेकिन न्यूमेरिकल अगर आप सॉल्व कर लेते हैं, आसान रहता है, तो पूरा का पूरा नंबर आपको मिलेगा। देखिए क्वेश्चन क्या है ना, calculate the mass of glucose and mass of water. एक तो मास ऑफ ग्लूकोज पूछ रहा है, दूसरा मास ऑफ water पूछ रहा है। तो सबसे पहली बात तो आ, मास ऑफ ग्लूकोज क्या हुआ, एक प्रकार से solute हो गया हमारा। दूसरा है मास ऑफ water, मतलब सॉल्वेंट का भी मास हमसे पूछ रहा है। Required to make 200 gram of 15% mass by mass solution of a glucose. मतलब एक हम solution बना रहे हैं ग्लूकोज का, देखिए 15% solution का concentration हमको दे दिया है परसेंटेज में, तो 50% हमारा क्या हो गया, percentage of solution, mass percentage of solution हमारा 15% दे दिया है और मास बाय मास लिख दिया है। आपने concentration टर्म पढ़ा होगा दोस्तों, concentration, concentration होता क्या है कि amount of solute, amount of solute upon amount of solution into 100, ये हमारा concentration होता है। ऑलराइट, तो एक तो solute चाहिए, दूसरा solution का मास चाहिए। अमाउंट ये आपका मास में भी हो सकता है या वॉल्यूम में भी हो सकता है, अमाउंट आपका मास में भी हो सकता है और वॉल्यूम में भी हो सकता है। तो हमसे यहाँ पर लिख दिया है कि मास बाय मास, मतलब मास परसेंटेज आपसे पूछ रहा है, तो मास परसेंटेज में क्या कर देंगे, mass of solute, mass of solute upon mass of solution into 100। ये तो हमारा concentration का percentage, mass percentage of solution, mass percentage of solution का अगर फॉर्मूला देखें तो ये हमसे हो जाएगा। ये हमारा फॉर्मूला हो गया, मतलब ये हमारा स्ट्रक्चर हो गया है। ऑलराइट, इसी स्ट्रक्चर का को फॉलो करके हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। आप देखिए क्वेश्चन से ना सबसे पहले जिन भी बच्चों को नहीं आ रहा है, मतलब क्वेश्चन समझ में नहीं आता है, तो आपको क्या क्या दिया हुआ वो लिख लेना चाहिए। अगर वो आप लिख लेते हैं तो आपका क्वेश्चन बनाने में आसानी हो जाएगी। देखिए सबसे पहले गिवन में क्या क्या दिया हुआ है? गिवन में आपको दिया हुआ है 15% mass by mass percentage of solution और 200 gram of solution, 200 gram of solution. यहाँ देखिए कभी-कभी क्या होता है कि क्वेश्चन आपको इनडायरेक्ट लिखा रहेगा, तो ये जो 200 ग्राम लिखा हुआ क्या मास ऑफ solution है, मास ऑफ solution आपको दिया हुआ है, मास ऑफ solution 200 ग्राम और mass percentage, mass percentage of solution, इसी को हम CONCENTRATION कहते हैं। CONCENTRATION हम इसलिए निकालते हैं ना, CONCENTRATION निकालने के बाद हमको पता चल जाता है कि कोई solution हमारा dilute है या concentrated है। Dilute का मतलब देखिए, dilute का मतलब होता है dilute, इसका मतलब क्या होता है solute, किसी भी, अ, solution जो होगा उसमें solute ज़्यादा होगा। Dilute का मतलब, सॉरी, किसी भी solution में dilute का मतलब हुआ कि हमारा water ज़्यादा हुआ, water मतलब solvent ज़्यादा हुआ, solvent ज़्यादा होगा और solute कम होगा, ये हमारा dilute होगा। और concentrated में इसका अपोजिट हो जाएगा, water हमारा कम होगा और जो solute होगा वो ज़्यादा होगा। ऑलराइट, कभी इसलिए हम saturated पढ़ते हैं, अनसेचुरेटेड पढ़ते हैं और सुपर saturated पढ़ते हैं। तो सुपर saturated हमारा बहुत ही ज़्यादा concentrated solution हो जाता है। Saturated मान सकते हैं concentrated है, और जो अनसेचुरेटेड होता है ना वो dilute होता है। अनसेचुरेटेड का मतलब उसमें और हम solute ऐड कर सकते हैं। तो इसी CONCENTRATION को आगे फर्दर saturated, सुपर saturated और अनसेचुरेटेड में डिवाइड किया गया है। तो फिलहाल हमको देखिए यहाँ गिवन हमको मास ऑफ solution दिया हुआ है 200 gram, percentage mass of solution, mass percentage of solution या CONCENTRATION ये कितना दिया है 15%। क्वेश्चन में देखिए 15% जो दिया हुआ है percentage mass of solution 15% दिया हुआ है और 200 ग्राम ही हमको solution का मास दिया हुआ है। और हमसे पूछ रहा है mass of glucose, mass of glucose and mass of water, ये क्या होगा। ऑल राइट, ये क्या होगा, ये हमको निकालना है। फॉर्मूले में आइए देखिए, mass percentage of solution, mass percentage of solution क्या होता है तो mass of solute upon mass of solution into 100। All right, तो परसेंटेज मास ऑफ solution का स्थान पर हम क्या रख देंगे, 15% जो हमको दिया वो रख देंगे। 15 equals to mass of solute, solute का मास मतलब मास ऑफ ग्लूकोज हमको नहीं दिया हुआ है, तो नहीं दिया हुआ तो क्या मान लेते हैं, एक्स मान लेते हैं। All right, upon mass of क्या लिखना होता है दोस्तों, solution. तो मास ऑफ solution हमको स्पष्ट दिया हुआ है 200 ग्राम, तो 200 ग्राम मास ऑफ solution हो गया। ऑल राइट, इंटू 100 कर दीजिए, क्योंकि इंटू देखिए 100 फार्मूला में है तो 100 कर दिए। यहाँ से आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन वगैरह जो न्यूमेरिकल है आसानी से सॉल्व कर लेंगे। 100 टू जा 200, तो एक्स इक्वल टू कितना हो गया 30। और एक्स हम किसको माने थे, ये हमारा mass of solute, mass of solute या इसी को मास ऑफ ग्लूकोज कहेंगे। Solute यहाँ पर हमारा क्या है तो ग्लूकोज, जो जिसका CONCENTRATION, जिसकी अमाउंट कम होती है वो हमारा क्या होता है, solute होता है। तो मास ऑफ ग्लूकोज हमको आ गया 30 ग्राम। ऑल राइट, अब हमसे पूछ रहा है कि एक तो मास ऑफ ग्लूकोज पूछा था, दूसरा मास ऑफ water. तो water का मास कैसे निकालेंगे, तो मेरे पास है solution का मास, मास ऑफ solution हमको दिया हुआ है कितना, 200 ग्राम, 200 ग्राम हमको दिया हुआ है। Solution का मास क्या होता है दोस्तों, तो mass of solute, mass of solute plus mass of solution equals to 200 gram हमको दिया हुआ है। मास ऑफ solute या मास ऑफ ग्लूकोज हम निकाले कितना, 30 ग्राम। मास ऑफ solution मतलब हमको water का मास चाहिए, ये नहीं पता है, इसको आप मान लेते हैं यहाँ पर एक्स मान लीजिए, चलो वहाँ पर एक्स माने थे तो यहाँ कुछ और मान लेते हैं, यहाँ आप वाई मान लीजिए इक्वल्स टू 200 ग्राम। तो वाई इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, वाई हमारा हो गया यहाँ पर mass of, sorry mass of solution यहाँ लिख दिए, मास ऑफ solvent होगा जो कि water है, तो मास ऑफ solvent या इसी को हम water लिख देंगे इक्वल्स टू 200 माइनस थर्टी तो 170 ग्राम। तो देखिए एक बार और अच्छे से समझ लीजिए। शुरुआत में पहले हम क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन था हमारा calculate the mass of glucose. एक तो ग्लूकोज का मास निकालना है। ग्लूकोज क्या होता है, solute होता है, alright, and mass of water, water क्या होता है हमारा, solvent होता है। किसी भी solution में दो चीज़ solute और solvent होता है, उसी से solution बनता है। Required to make 200 gram of 15% mass by mass solution of glucose. तो 15% मास बाय मास ये क्या दिया हमको, concentration दे दिया है, मास परसेंटेज ऑफ solution दे दिया, परसेंटेज में दिया है। और जो 200 ग्राम लिखा है दोस्तों, उसका आगे देखिए solution लिखा हुआ है, तो ये हमारा मास ऑफ solution हो गया। तो सबसे पहले तो ये पता कर लीजिए दिया, दिया क्या क्या हुआ है गिवन में। मास ऑफ solution हमको 200 ग्राम दिया हुआ है, mass of percentage mass of solution जिसको concentration कहते हैं वो हमको 15 दिया हुआ है, ऑलराइट। और मास ऑफ ग्लूकोज और मास ऑफ water हमको ये पता करना है, बस ये लिख दिया। उसका फॉर्मूला देखिए यहाँ से, मास परसेंटेज ऑफ solution क्या होता है, तो mass of solute upon mass of solution into 100। इसी फॉर्मूला को हम यहाँ क्या किए हैं, यहाँ पर रख दिए हैं, ऑलराइट। जो हमारा फॉर्मूला था, सबसे पहले देखिए मास परसेंटेज ऑफ solution, ये मास परसेंटेज ऑफ solution हमको दिया है 15, गिवन यहाँ पर लिख दिए 15, ऑलराइट। उसका बाद mass of solute, mass of solute हमको नहीं पता है, मास ऑफ solute देखिए हमको नहीं पता है, मास ऑफ ग्लूकोज या मास ऑफ solute, तो इसको हम मान लिए एक्स, ऑलराइट, तो एक्स लिख दिए। अपॉन क्या था हमारा फॉर्मूला में, mass of solution, mass of solution देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, मास ऑफ solution 200 ग्राम, 200 को यहाँ रख दिए है, इंटू हंड्रेड, इंटू हंड्रेड फॉर्मूला बोला, इंटू हंड्रेड रख दिए हैं। अब कुछ नहीं करना है, एक सौ दूनी दो सौ, ये कट गया 2 से, ये 2 इधर जाएगा तो पंद्रह दूनी तीस, तो एक्स इक्वल टू तीस, एक्स हमारा क्या था, एक्स किसको माने तो मास ऑफ ग्लूकोज या मास ऑफ solute, यही हमारा solute का मास हो गया। तो एक चीज़ तो हमारा निकल गया, ऑलराइट। दूसरा निकालना है मास ऑफ water. Water क्या होता है, solvent होता है। किसी भी solution में अगर हमको solute पता है और solution का मास पता है तो solvent आसानी से निकाल सकते हैं, क्योंकि solution क्या होता है, mass of solute plus mass of solvent, mass of solution, mass of solute plus mass of solvent equal to 200 gram, जो कि हमको मास ऑफ solution दिया हुआ था।
solute का मास हम यहाँ से रख दिए थर्टी ग्राम, जो कि यहाँ हम निकाले थे, प्लस मास ऑफ सॉल्वेंट, यही हमको निकालना है, हमको नहीं पता है, वाई लिख दिए यहाँ पर equals to two hundred gram, equals to वाला का जो बाद में जो था वही हम लिख दिए। ऑल राइट, यहाँ से वाई हम निकाल लेंगे, टू हंड्रेड में से थर्टी गया तो वन सेवेंटी ग्राम, ये हमारा मास ऑफ water हो गया या मास ऑफ कह सकती है आपका सॉल्वेंट हो गया। ऑल राइट, तो एक तो आंसर हो गया थर्टी ग्राम और दूसरा आंसर हो गया वन सेवेंटी ग्राम। ये हमारा कंप्लीट आंसर हुआ। I think कि आपको ये समझ में आया होगा दोस्तों। अगर वो क्वेश्चन समझ में आया होगा तो हूबहू देखिए एक और क्वेश्चन है आपका, calculate the mass of sodium sulphate required to prepare twenty percent mass percent solution in hundred gram of water. ये भी सेम क्वेश्चन है, इसको तो आपको खुद पहले पॉज करके सॉल्व कीजिए या हम डायरेक्ट यहाँ पर आपको solution बता रहे हैं। देखिए डायरेक्ट, सबसे पहले डायरेक्ट पर मत जाइए, जिसको नहीं आता है ना। देखिए गिवन में क्या दिया हुआ है, गिवन में आपको दिया हुआ है calculate the mass of sodium sulphate required to prepare twenty percent. ये क्या दिया हुआ है, मास परसेंट दिया हुआ है दोस्तों। तो ये हमारा मास परसेंटेज मतलब CONCENTRATION टर्म दे दिया है, मास परसेंटेज ऑफ solution ये कितना दिया है twenty percent. All right, in hundred gram of water, देखिए water कितना लिखा है हंड्रेड ग्राम, तो ये क्या हो गया आपका सॉल्वेंट हो गया, mass of solvent, mass of solvent कितना दे दिया है हंड्रेड ग्राम। हमसे पूछ रहा है calculate the mass of sodium sulphate, sodium sulphate यहाँ पर क्या हो गया, सोडियम सल्फेट यहाँ पर हो गया हमारा solute. Solute को नाम बदलेगा, कभी सोडियम सल्फेट लिख देगा, कभी water सॉरी कभी आपका चीनी लिख देगा, कभी नमक लिख देगा, कभी कोई इथाइल अल्कोहल लिख देगा, कुछ भी लिख सकता है, तो वो नाम पर आप घबराइए मत। ऑलराइट, सोडियम ये एक्स्ट्रा अगर कुछ भी नाम इस प्रकार का लिखा रहता है तो आपको पता चल जाएगा कोई हमारा क्या है solute है। ऑलराइट, तो बस फॉर्मूला लगा दीजिए, mass percentage of solution equals to क्या होता है, mass of solute upon mass of solution into hundred. देखिए यहाँ पर हमको मास परसेंटेज ऑफ solution दिया हुआ है बीस परसेंट, मास ऑफ सॉल्वेंट दिया हुआ है hundred gram, mass of solute नहीं दिया हुआ है, मास ऑफ solute नहीं दिया हुआ दोस्तों, ये हम मान लेते हैं एक्स, और मास ऑफ सॉल्वेंट हमारा दे ही दिया है हंड्रेड ग्राम, तो रखिए आराम से फॉर्मूला में। मास परसेंटेज ऑफ solution कितना दिया हुआ है, देखिए मास परसेंटेज solution ट्वेंटी परसेंट दिया हुआ है तो ट्वेंटी का ट्वेंटी रख दिए। Mass of solute, mass of solute कितना है एक्स है, माने थे। Solution का मास क्या होता है, solution का मास होता है कि आपका solute का मास प्लस सॉल्वेंट दोनों का एडिशन। Solution का मास फॉर्मूले में देखिए यहाँ पर कहीं नहीं दिया था, पिछले क्वेश्चन में डायरेक्ट लिखे हुआ था। देखिए पिछला क्वेश्चन हमारा solution, यहाँ solution लिखा हुआ है कितना टू हंड्रेड ग्राम, तो solution यहाँ पर दिया हुआ था, यहाँ आपका solution नहीं दिया हुआ है, यहाँ आपका solute दिया, सॉरी सॉल्वेंट दिया हुआ है, water दिया, water क्या होता है सॉल्वेंट होता है, तो सॉल्वेंट प्लस solute का ऐड कीजिए, एक्स हमारा क्या हो गया solute हो गया, और सॉल्वेंट कितना है हंड्रेड ग्राम, दोनों का ऐड कर दिए इंटू हंड्रेड, ये हो गया हमारा मास ऑफ solution. आराम से इसका क्या कर देना है, आ, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कीजिए, बीस पंचे सौ, बीस पंचे सौ हो गया, इस बीस से, इस हंड्रेड को इस बीस से काट दिए, अब क्या हो गया, ऊपर में पाँच एक्स हो गया, नीचे में एक्स प्लस हंड्रेड, यहाँ से हम निकाल सकते हैं, या कुछ नहीं इधर बचा है तो वन बचा, अगर आराम से करें तो इधर क्या हुआ five into x five x upon नीचे हो गया एक सौ प्लस एक्स या एक्स प्लस एक सौ बात बराबर ही है। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, hundred plus x equal to पाँच एक्स, इस एक्स को हम उधर ले जाएंगे तो हंड्रेड इक्वल्स टू कितना हो गया, फाइव एक्स में से एक्स गया तो five x minus x x, तो hundred equals to four x, x equals to कितना हो गया हंड्रेड अपॉन फोर, ये हमारा ट्वेंटी फाइव। ये क्या हो गया, एक्स निकला है, एक्स हम किसको माने थे, मास ऑफ solute. देखिए मास ऑफ solute एक्स निकला, ये कितना आ गया हमारा पच्चीस, solute का मास आ गया हमारे पास पच्चीस। अब क्वेश्चन हमसे क्या पूछा था, calculate the mass of sodium sulphate, यही हो गया हमारा मास ऑफ सोडियम सल्फेट हमसे पूछा था, यही हमारा क्या है तो solute है, तो solute कितना हो गया पच्चीस। तो हमारा आंसर क्या होगा, यहाँ लिखेंगे लास्ट में required mass of sodium sulphate to prepare this solution is twenty five answer. ये हमारा कंप्लीट आंसर हुआ। इस दोनों क्वेश्चन को प्रैक्टिस कीजिए आप, इसमें समझने में किसी भी प्रकार का आपको परेशानी हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। अगर समझ में आ गया हो तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम आगे और भी इस पर बहुत सारा क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। आपको अगर और भी क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखिएगा कि हमें और भी क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, तो हम और भी आ, कई सारे क्वेश्चन इस पर सॉल्व करेंगे और आपको भी क्वेश्चन देंगे। ऑलराइट, कोई क्वेरी दोस्तों जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा, कहीं पर अगर प्रॉब्लम हो तो हम आगे इसको रिव्यू करेंगे। और बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।